नमस्कार विद्यार्थी मित्रो धोरण 10 विग्नान ने टेक्नोलोजी चेप्टा नमबर 2 एसेड बेज अने ख्षार जेमा प्रश्ण नमबर 3 कोई द्रावल ने एसेडिक अथवा कोई द्रावल ने बेजिक वर्तनुक करवी होई तो तेना माटे ना जवाबदार आयन जणाओ अने एसेड अने बेज नी वर्तनुक माटे पानी साथे नी प्रक्रिया समझाओ वाइड बोर्ड परानों जवाब मेलविये शुके छे सवाल मा के कोई द्रावल ने एसेडिक वर्तनुक करवी होई अथवा कोई द्रावल ने बेजिक वर्तनुक करवी होई तो तेना माटे जवाबदार आयन जणाओ आना छे तो ध्याना पो तमने खबर होई पड़े कोई द्रावल ने एसीड तरीके वर्तनुक करवी होई तो तेना मटे जवाबदार छे H प्लस आयन कोई द्रावल ने बेजनी वर्तनुक करवी होई बेज तरीके वर्तव होई तो तेना मटे जवाबदार छे OH माइनस आयन अवे तम नेव की दूँछे के एसीड अने बेजने पानी साथे प्रक्रिया करो तो एसीड तरीके लिए हाइड्रोक्लोरिक एसीड एन ये पानी साथे प्रक्रिया करिए तो खास द्यान आप जो आ H छेई पाणी साथे जोड़ा है जेशे एकले बनी जेशे H3O प्लस अन्य क्लोरीन छेटे मुक्त थाई जेशे एकले बनी जेशे C L माइन आ H प्लस अथवा H3O प्लस आयान जारे उत्पन न थाई तो समझवानू द्रावण के उचे एसेड छे बेज नूदारन लेए बेज तरीके लेए सोडियम हाइड्रोकसाइड एने तम्हें पाणी मान आपो तो एने अलग थाई जाए एने प्लस अने ओए एच अलग थाई जाए ओएच माइनस तो ओएच माइनस आयान उत्पन न थाई मतलब द्रावण के उचे बेज ज़े आम कोईपन जल्लिया द्रावण एसेड होई तो एना माटे प्लस उतपन थवोग जोई है अथ्वाए étape 3 resposta थवोग जोई है अने कोई पण जल्य द्रावन 20 छे थो तेना माटेeminज माइस उतपन थवोग जोई तो विद्यार्थी मित्र bona hour तमारो प्रश्ण त्रीस पूण थाए छे झाल चाल झाल